हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs in shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है National Institute for Empowerment of Persons with Intellectual Disabilities की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये जॉब vacancy है NIEPID Recruitment 2023, जिसे कि 34 Assistant Professor और Lecturer Posts के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात करें तो ये आपको पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर नब्बे हज़ार रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी। जॉब लोकेशन आपका सिकंदराबाद, दावणगेरे, नेल्लोर और राजनंदगांव होगा। अगर बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो इसे कंप्लीटली ऑफलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर के इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर करना न भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की, तो इसे वेरियस पोस्ट के लिए जारी किया गया है दोस्तों, लेकिन फिर भी कुछ एक मेजर पोस्ट की बात कर ली जाए तो Assistant Professor in Rehabilitation Psychology के लिए दो vacancy है, Lecturer in Vocational Counselling and Employment के लिए एक vacancy है, डायरेक्टर के लिए दो vacancy है, Assistant Professor स्पेशल एजुकेशन के लिए दो vacancy है, Assistant Professor पीएमआर के लिए दो vacancy है, लेक्चरर ऑक्यूपेशनल थेरेपी के लिए दो vacancy है, असिस्टेंट के लिए दो vacancy है, वोकेशनल इंस्ट्रक्टर के लिए दो vacancy है। इसी प्रकार से बाकी की vacancy नंबर आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से स्क्रीन पर चेक कर सकते हो। वहीं अगर बात कर लेते हैं दोस्तों पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो जूनियर स्पेशल एजुकेशन टीचर के लिए आपका डिप्लोमा, ग्रेजुएशन या फिर बीएड किया होना आवश्यक है। Assistant Professor इन पीडियाट्रिक्स के लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएशन या एमडी किया होना आवश्यक है। इंफॉर्मेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन ऑफिसर के लिए आपका डिग्री किया होना जरूरी है। Assistant Professor in Rehabilitation Psychology के लिए आपका एमफिल या पीएचडी किया होना आवश्यक है। Lecturer in Vocational Counselling and Employment के लिए आपका डिप्लोमा या फिर मास्टर्स डिग्री या फिर एमए या एमएड किया होना आवश्यक है। रिहेबिलिटेशन थेरेपिस्ट के लिए आपका डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर्स डिग्री किया होना आवश्यक है। स्टेनोग्राफर के लिए आपका क्लास टेंथ पास किया होना जरूरी है। रिसेप्शनिस्ट एंड टेलीफोन ऑपरेटर के लिए आपका क्लास टेंथ के साथ साथ ग्रेजुएशन किया होना आवश्यक है। डायरेक्टर पोस्ट के लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर पीएचडी किया होना जरूरी है। Assistant Professor मेडिकल पीएमआर के लिए आपका एमबीबीएस या पोस्ट ग्रेजुएशन किया होना जरूरी है। Assistant Professor स्पेशल एजुकेशन के लिए आपका मास्टर्स डिग्री, एमएड या पीएचडी किया होना जरूरी है। ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी इंस्ट्रक्टर के लिए आपका डिप्लोमा, डिग्री, बीएड या पोस्ट ग्रेजुएशन किया होना आवश्यक है। Assistant Professor पीएमआर के लिए आपका एमबीबीएस या पोस्ट ग्रेजुएशन किया होना आवश्यक है। Assistant Professor स्पीच के लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएशन या पीएचडी किया होना जरूरी है। प्रोथिस्ट और ऑर्थोटिस्ट के लिए आपका डिग्री किया होना आवश्यक है। लेक्चरर ऑक्यूपेशनल थेरेपी के लिए आपका मास्टर्स डिग्री, एमएड या पीएचडी किया होना आवश्यक है। असिस्टेंट पोस्ट के लिए आपका ग्रेजुएट होना जरूरी है। वोकेशनल इंस्ट्रक्टर के लिए आपका क्लास टेंथ या डिप्लोमा, डीएड, बीएड या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री किया होना आवश्यक है। Assistant Professor क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए आपका एमफिल या फिर पीएचडी किया होना जरूरी है। लेक्चरर फिजियोथेरेपी के लिए आपका मास्टर्स डिग्री किया होना आवश्यक है। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर एमबीए किया होना जरूरी है। अकाउंटेंट पोस्ट के लिए आपका एमकॉम या एमबीए किया होना आवश्यक है। Special educator O and M instructor के लिए आपका ग्रेजुएशन, डिप्लोमा, बीएड या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया होना आवश्यक है। क्लर्क पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट से क्लास टेंथ पास कर रखा है या फिर क्लास ट्वेल्थ यानी कि बारहवीं कक्षा पास कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं क्लिनिकल असिस्टेंट के लिए आपका बीएससी किया होना जरूरी है। अगर पोस्ट वाइज एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात करें तो इसे आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से स्क्रीन पर चेक कर सकते हो। अगर वहीं बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फी की, तो एस सी, एस टी, वुमन और पीएच कैंडिडेट्स के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं रखा गया है। उनके लिए एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जबकि जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स को देने होंगे पाँच सौ रुपये। Mode of payment demand draft के थ्रू रखा गया है दोस्तों, जब-, जबकि सिलेक्शन प्रोसेस केवल रिटन टेस्ट और इंटरव्यू बेस्ड होगी।
वहीं अगर सैलरी डिटेल्स की बात करें तो इसे आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से स्क्रीन पर चेक कर सकते हो। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया 2 जून 2023 से स्टार्ट हो चुकी है, जो कि 14 जून 2023 तक चलेगी। साथ ही इस vacancy की Official Notification के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप बाकी की डिटेल्स आसानी से पढ़ सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।